एक बार फिर से मैंने Niyojit Teacher News 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं शिक्षा विभाग से एक बड़ी अपडेट। आपको बता दें कि BPSC से नियुक्त सभी शिक्षकों के लिए अपर मुख्य सचिव kkपाठक के द्वारा एक और ट्रेनिंग का शेड्यूल हुआ जारी। आपको बता दें कि इससे पहले उन्मुखीकरण ट्रेनिंग किया जा रहा था और उसके बाद आपको इंडक्शन ट्रेनिंग के लिए पत्र हो चुका है जारी। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। जैसा कि स्क्रीन पर यह पत्र देख रहे हैं जिसमें इसका पत्रांक 313 है, बिहार सरकार शिक्षा विभाग, प्रेषक है kkपाठक, अपर मुख्य सचिव। सभी जिला पदाधिकारी के लिए यह पत्र जारी किया गया है और 28/10/2023 के डेट में यह जारी किया गया है। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित विद्यालय अध्यापकों के इंडक्शन ट्रेनिंग के संबंध में, यानी उन्मुखीकरण ट्रेनिंग के बाद अब इंडक्शन ट्रेनिंग चालू किया जाएगा 4/11/2023 से। इसमें पूरा डिटेल्स दिया हुआ है। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित विद्यालयों में अध्यापकों में से 1,10,000 अध्यापकों ने विभिन्न जिलों में योगदान किया है। 2 नवंबर 2023 को इन्हें औपबंधिक नियुक्ति पत्र देने के पश्चात इनकी इंडक्शन ट्रेनिंग प्रारंभ की जाएगी। इंडक्शन ट्रेनिंग आपको 4/11/2023 से चालू किया जाएगा। 77 शैक्षणिक संस्थान पर S C R T, DIET, C T T P T E C में प्रारंभ किया जाएगा। आपको बता दें कि यह ट्रेनिंग पूर्व से जो चल रहा है वह आपको 31 तक यानी आज समाप्त हो गया और आपको 2 तारीख से इन सभी शिक्षकों को औपबंधिक नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। उसके बाद 4 तारीख से यह सभी शिक्षक डाइट में चले जाएंगे ट्रेनिंग के लिए। आपके जिले में भी डाइट, सीटीटी, पीटीईसी संस्थान अवस्थित हैं। आपको बता दें कि 4 नवंबर 2023 से इंडक्शन ट्रेनिंग भी प्रारंभ हो जाएगा। कृपया संलग्न सूची के अनुसार अपने जिले में अवस्थित डाइट में आप संस्थान की संस्थाओं को अवलोकन करने की कृपा करें। सभी को निर्देश दिया गया है कि अपने अपने जिला में जो ट्रेनिंग सेंटर है उसमें आप अवलोकन करें और वहां पर जाकर आपको योगदान कर लेना है। यहां पर आपसे फिर दे रहा है, जिन विद्यालय अध्यापकों की संख्या जो बताई जा रही है उस अनुसार विद्यालय अध्यापक प्रशिक्षण संस्थान में उपस्थित हैं या अथवा नहीं, इसकी भी सूचना आपको देना है।
कितने विद्यालय अध्यापक प्रशिक्षण से गायब है, इसकी भी सूची यहाँ पर देने के लिए बोला जा रहा है। उसके बाद अतः अनुरोध है कि चूंकि अब यह आवासीय प्रशिक्षण लगातार कई महीने आपके जिले में अवस्थित इन संस्थानों में चलता रहेगा, इसलिए इंडक्शन ट्रेनिंग का भी आप अनुश्रवण अपने स्तर से करने की कृपा करें जो और जिले में बड़े पदाधिकारी से भी इन संस्थानों का निरीक्षण करवाएं। निरीक्षण भी होगा और लगातार यह कितने दिन तक चलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है। हालांकि ज़्यादातर यह छः महीना तक चल सकता है और छठ के बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर देने की बात हो रही है, स्कूल डिपुट यानी स्कूल देने की बात हो रही है। तो इस तरह यह दूसरा ट्रेनिंग सभी शिक्षकों के कराने जा रही है सरकार। इसको लेकर निर्देश अपर मुख्य सचिव kkपाठक का जारी हो चुका है। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने आने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।